ताइम्स पंजाब के शो गोल्डन टॉक्स विशिप्रा में सारे पंजाबी इसका बहुत बहुत वेलकम जी यां हसना किसे नहीं अच्छा लगता हम सबको अच्छा लगता है लेकिन आज कल के इस बीजी और हेक्टिक लाइफ स्चाइल में हम लोग शायद कई न कई हसना बिलकूली भूल चुके हैं और आज ताइमस पंजाब के सारे व्यूवर से हम एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं अगर आप बहुत जादा हसना चाहते हैं अपना हीमो ग्लोबिन बढ़ाना चाहते हैं तो हम आपको एक ऐसी शक्सिय से मिलवाने जा रहे हैं जिने आप काफी कॉमेडी शोस में देख च सब तो पहला ताइमस पंजाब देख रहे हैं सारे दर्शकानों पोटूशावलों प्यार परी साथ श्रियाकाल जी नाले तो आनो जी सर अब कुछ भी आपसे पूछने से पहले सबसे पहले प्यारा सा हसी मजाख वाला चुटकला हो जाए चुटकलें दिगाल करिये अक्सर जिदा तुसी पुछ रहे हो सानू पुछया जानदा है के पोटूशावलों जी कॉमेडी कित्थों लेके आंदे हो कॉमेडी बन दी कित्था कॉमेडी दी जड़ी आमद है आम सानू दर्शकां चो आम पब्लिक चो हों दी है इमें साधी गली देवेच एक बंदा लड़ू वेचन आंदा उधा लड़ू बेचन दा स्टाइल एक बड़ा वखरा जया है लड़ू कित्था लड़ू मैं क्या पर आए तो लड़ू वेच दा है कि तेरा मुंडा लड़ू को आचानू लबदा भी है और उस्तों बाद आंड़ को आंड़ प्रोसी जड़े हो भी बड़े कॉमेडियन ने और मैं एक दन अपनी प्रोसन नों कया मैं का पाभी जी साधी प्रेस खराव हो गिया त अपने सबसे पहले बताईए आपका एक्चुल नेम क्या है अंदेखो जी मेरा नाम जिगंदर सिंग है लेकिने पोटू शावी मेरी नानी जी ने मेरा ना रख्या सी बच्चपन तो पोटू रख्या सी पहरे जो तो मैं आउडियन्स दी कचैरी देवेच अपनी कॉमेडी लेकिया होना ने रिस्पेक्ट दे नाल पिछे शाज ओड़ देता थे मैं आपोटू शावान गया जी शर्बात कि दी आर्केस्टा वगएरा ना जाना दा से उस तो बाद जागरन दे नाल उस तो बाद फिर मैं पंजाबी सिंगरां दे नाल शुरू हो गया जानी की पंजाब दे बहुत अच्छे सिंगर मनमोन वारस जी देवी मक्सूस पूरी जी साबर कोटी साप रंजीत मन जी उन्हों दे नाल मैं जी एंकर जादा रहा फिर बेच में जो दो धोड़ाँ ठीम मिलदा सी कॉमेडी सुनान दा तो बड़ा रस्पांस मिलदा से खार मैं मैं मैंनवे चे पक्छा तार ले एक मैं कॉमेडी नहीं बंडा और उस तो बाद फिर मैं अपने ब्रदर नो नाल करने शुरू कर देती जो पंजाब दे विच बड़े बड़े नामी मेले हुंदे से उना ते जा जाके ऐसी परफॉर्मेंस की ती और आडियंस ने सानों दसना शुरू कर देता कि तुसी आउना ले कॉमेडियन हो उस्तो बाद सन 2000 च मेरी एल्बम लांच हो इसी हो दो कैसेट साइकल मित्रा दी फिर साइकल मित्रा दी फिर से एक बर दुबारा उसी सांग से रूब रूब करवाईए तक हम लोग फिर से हाज सके लोग जिस एल्बम तो मेरी शर्वात होई है साइकल मित्रा दी दो लेना मैं अपने दर्शकाना सांजियां कर रहे हैं तो इतनी सुन्दर जो parody songs कि आप करते हैं आप इनको लिखते भी खुद हैं जितनी भी comedy हमने की है यह सारी आप ही लिखिया है खुद लिखिया जी और किसी की copy जो है वो थोड़ी देर चलती है जादा देर नहीं अगर आपका कुछ अपना होगा तो audience like करती है पसंद करती है इतना खुबशूरा सा टालेंट गी कब से आपके अंदर छोटी एच से ही गौड गिफ्ट है जी बस परमात्मा ने दिया गौड गिफ्ट है और ऐसे बस मेहनत भी इंसान की होती है कुछ मेहनत हमने बहुत किया स्ट्रागल बहुत किया तो वे सीखने को मिलता रहता है धीरे धीरे मेहनत करते जाओं तो family में कैसे मतलब जो आपके parents होते हैं वो भी आपके जैसा कह सकते हैं कि हम ना कि parents से कुछ सीखते हैं तो वो भी ऐसे हसने हसाने वाल में रह चुके हैं या आप नहीं शुरू किया लोगों को हसाना मैंने शुरू किया जी आप थोड़ा वो चलता रहता जैसे मेरी wife है वो घर में से comedy निकलती रहती है थोड़ी दर पहल मेरा प्रोग्रम से बिठिंडे ते मैं का चलो खाना कर जा के खाने में wife नो फोन कीता मैं का खाने ची की बनाया वो कि दे बच्चा ना लड़ी सी कें दी जैर बनाई है मैं का फिर मैं ते लेट हो जाना तूं खा के सोजी है सो इस तरह को मेड़ी निकल दी रहती हैं दी मेर साधी के दे कार लड़ाई होगी मैं वाट के चपेड मारी जूड़ा खुल गया विचो गड़बी निकली उद्रो मेरी माँ के कैंदी आप चेक चपेड हो जमारे मैं के ओके तेनी देन होगे पतीली भी नी लबदी भी सो जड़ा कमडी दा महौल है से तरह आस पास तो करो शुरू उन्दा फिर लाइब शुवां चाहके करीदा जी आपना कैमरे के सामने सर की वाइफ से जरूर रिक्वेस्ट करेंगे जो सर ने इतनी तारीफ की है इन लाइन को कम से कम दस बार तो वो जरूर सुने बहुत ध्यान से सुने अब ये बताईए कि जो आपने काफी है मिमिक्री भी बहुत की है लीडर्स की किसी लीडर की मिमिक्री हो जाए बात ऐसे है जी लीडर की मिमिक्री के आप बात कर रहे हैं किसे ने मिनू कया पोटुशा जी तो राजनीती वरे पता मैं का बिलकुल जी मिनू राजनीती च मैं बच्पन तो रहा है और आज तक मैं लाघ निटी ने मेन पालपोस के वड़ा कीता है यहिती तालेंटेड़ पोटू शाजी हमारे साथ है किने राघ निती ने पालपोस के किता है मैं गाहिए ज़ा लेता है राघ मेरे डड़ड है ना दे निती मेरी मम्मी ऑगया ये राजनीती ते इस तरह एक पैरावडी सॉंग भी मैं कीता सिगा राजनीती थे वोदे हमें दो लेना तो अना सांजियां का रहे हैं एक डीवीडी दे विच आई सी जिस ता टाइटल सिगा पोटू शाजी खवरदार और वोदे विचे मेरा सॉंग सिगा मैं लीडर दा क् कितनी सुंदर कॉमेडी आप कलते हैं चलिए भी बता दीचे लोगों को हसाना कितना मुश्किल वैसे तम कहते हैं इस वेरी डिफिकल्ट आस तु मेंक समवन लाइट विचे किसी को हसाना हर कोई नहीं कर सकता इतना टैलेंट किसी में नहीं है तो आपको कितना डिफिकल्ट लगता है लोगों को हसाना कॉमेडी जो है बहुत टफ जो बैजी गाना अगर एक हीट हो जाता है तो आप बार-बार सुनते हैं अगर चुटकला एक हीट हुआ तो गया भा बहुत अच्छा लगता है, जब हम किसी को हसाते हैं, किसी का दुख कम करते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि जैसे हम धूप में जल रहे इंसान को शाया दे रहे हैं, प्यासे इंसान को पानी दे रहे हैं, हमें हमारी आत्मा को यह मसूस होता है, और हम गौड के बहुत थैंक्स करते हैं परमात्मा का कि उसने हमारी डूटी लगाई है वही आज के जमाने में दुनिया को हसाओ बहुत अच्छी बात कहीं आपने एक चीज़ हम आपसे पूछा जाते हैं जो आज कल के कि आपको कितना लगता है कि कॉमेडी के लेवल में कितना फरक आया है पहले के और आज के कि देखो जी मैं कहना चाहना कि पहला हिट होना बहुत मुश्किल छी कैसर दा सीडीज दा जमाना सी है जी ओ स्ट्रेगल किते है कि जलंदर दूरश्ण दे अंदर सानु वड़न इसी दिता गया बहुत साल और मैं कैसा कमेडी नहीं जड़ा दूरदर्शन तो हिट नी हुआ है नहीं पंजाब दे बहुत सारी कलाकार दूरदर्शन दी देन हैं पंजाब नू मैं सिरफ स्टेज जा जाके स्ट्रेगल कर करके हैट होया और पहला हिट होना बहुत मुश्किल सी इन्टरनेट दा जुग चल रहा है एक इसकेट वाइरल हो जानद भी गीत वाइरल हो जानदा तै बंदा हेट हो जानदा है शोशल मीडिया ने बहुत एफेक्ट की है को हुआ है जी जी और आज जड़ा हेट होना बहुत सुखा है पहला हेट होना बड़ा उख शिखा है शोशल मीडिया थे तो अनुपता यहां पहला उंदा सी नेकी करते खूच पाण जो मरजी करते फेस्बुक ते पाण और पहला बजार जाके कहने हैं सी दुकान थे अद्दा के लोग खंड पादे पाईया पती पादे उन्हें सोधा रहें दे पहला नेट पैक पादे मैं पड़ोसना चैट करनी है पहला चाटते लगी हैं सी उन्हेट परसेंट एक्दम ये आपने बिल्कुल सही बात कही कि यही हो रहा ह है आप खूद नोटीस करके देखिए कभी फोकस कीजिए और देखिए जो सर ने बात कही है यह बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रोट है हंड्रेड परसेंट बिल्कुल हम एक्कुरेट मानेंगे इस बात और नेट था में तो नहुर दसना उनले टाइम ची गल्लां भी एद सब्सक्राइब करों टिप कोंदी कोंदी हैंगों की तब यह था सडाले उस्तों बात जदो किसे बोटी ने व्याक के आया करना पुछा करना पुछो ना जी मुंडे अले मर जाने बड़े लाल ची है ते वाइफाइ मैंग दसी कुडी अले ग्रीव से ने डॉंगल देके त उस्तों बात जदो किसे ने मर जा करना सोस के दाओ करना पैंजी जड़ा बंदा मरे बड़ा चंगा हुंदा जी हार वे ले आउनलाइन ही रहेंदा सी पैंजी सारे अनु एड़ करके रगदा जी को देक जिनू माड़ा कमेंटर नीं सी करता अच्छा मर्या किता हुन भी मर जड़ा सेलफी लेंदे मरे हैं और उस्तों बाद जदों ब्यामा देवेचे इंटरनेट दियां बोलियां प्या करनियां साधियां लेडिज इंजवाई कर दियां ब्यामाच इंटरनेट दियां बोलियां कितना पैनियां बारी वर्सी खटन गया जी बारी वर्सी खटन गय खट खट के लियां दी फेस्बुक वे में और टोचो डिग पई बार निकल के चोक वे में और टोचो डिग पई इस तरह दा महौल हो जाना जी सोशल मेडिया यूज करने वालों ध्यान से सूनों की सर ने क्या कहा है और आपको भी कहीं ना कहीं लगेगा कि इनकी बातों में कितनी सच्छा ही है तो सर आपने इतनी कॉमेडी किया इतनी एल्बम्स लॉंच हुए आपकी कोई ऐसी एक एल्बम जिसमें आपने बहुत असाय जादा लोगों की तरफ से भी आपको बहुत प्यार मिला उसकी कोई टायलोग सना दीजिए और देख जोशी में हर तरह दी कॉमेडी किती है पंजाब दी प्लीस दी कमेडी कीती में करेक्टर कीती और मंत्रियां दी विकिती पुलिस के ही पंजाब की पुलिस और उनके बा उन्हें पहचाने आनिये करुचा है और मेरी चाबी गड़ ली सिरीमान जी साथे मगर आजो किसे ने पुच्छा के विजू कि अगर साड़ी पंजाब दी प्लीस ताबा खोल लवे ते रोटी किस तरह खोएगी मैंके लिए सब पहले लिखें और ना पी एपी शुद्ध ता जुतिया कुसों नपनी रहा है, मिक्स पठा, इजनाब मिक्स सबजी सुडी मिक्स पठा, कि कि मलाजम सादे पठे मारा करने के, जो तो बंदा खाणा होगा, तो ऐसे चोसा मिक्स करने के, हो गया ना मिक्स पठा. मज़ा हा गया सब सुनके, और अचाई एक चीज और ताहिए, कभी जैसे आप कॉमेड़ी करते हैं किसी की, कभी कहीं ना कई, जो आपको रीयर लाइफ ने वो बंदे मिले भी होंगे, जिनकी आप मिमिक्री करते है, कभी किसी ने आपको कोई कमप्लेंट की कि आपने मेरी कॉमेडी की थी या कभी उनको लगाओ कि उन्होंने आपको ये खाओ कि हमें अच्छा नहीं लगा आपने हमारी कॉमेडी की है अगर कॉमेडी बंद हो जाएगी इस तरह लोग अत्राज करनगे तो फिर कॉमेडी खत्म हो जाएगी कॉमेडी दा मतलब यह है कि छोटी गल नूँ बड़े करके कहना बड़ी नूँ छोटी करके कहना कॉमेडी यह सीदा नाया इस ते आज तक मेंनों कोई प्रॉब्लम निया दा दियाई तो को सारे सतकार कर दे है जैसे हमारे पंजाब में प्रवासी मजदूर बहुत रहते हैं लेबर बिहार से आई हुई आप उनकी भी हमने सुना है बहुत अच्छी उनकी कॉमेडी करते हैं तो वो लेंगवेज ग्रैप कैसे करी कहां से जिखी आपने वो लेंगवेज और उनकी भी तीनचर लाइन हमें सुना दीजे ताकि वो जो हमारे प्रवासी लेबर वर्क है वो भी इस वीडियो को देखके खूब हासके घाल इस तरह जी ए पंजाबी जडी लेंगवेज है नो हर बंदा बोलन दी कोशिश कर दा और जो परवासी का में बोलन दी कोशिश कर दिया तो कुछ कमेडी क्रेट हों दिये और साड़ एक परवासी का में फरूट वेचन आं बात चो में बता लगा के खान वाला पपी ता कह रहे है मैं अगर पपी दालो और एसे तरह में नो के जाने पुछ या कि परवासी का में गरल फ्रेंड हों दिया मैं का हुंदी पाई हो कर दे मज़ाना प्यार कर दे परवासी का में गरल फ्रेंड वोदे पैसे सारे खालें आपने और भी सुना था आपने वो कहते है न आपने वो एक सॉंग आया था बड़ा फेमस हुआ था टॉर्णाल छडा उसमें भी आपने शायद कोई मिमिक्री की थी जो हमारे लेपर वर्क से रिलेटेड वो भी सुना दीजिये चलिए प्रवासी का मा इस गीत को कैसे घाता है टॉर्णाल छडा तॉर्णाल छरी रेंदी तॉर्णाल छरी शाधी नी कराइरी जिटाओं दी सेगिबरी रोटी में बनाऊं दीया गचूले विच बाल के कई वरी में खाली निहा आलू ही अवाल के चॉ लान ते में दाल पामा कदे पामा करी पापा जी की कहन दी तॉर्णाल छरी रेंदी तॉर्णाल छरी और इसि dependencies सब्सक्राइब, लेकिन पजाबी मुंटा उन्हों किसा पुछ के हह sıralा, लेकिन पंजाबी मुंटा बहीं मुंन्दा वे सकते हो पंजाबी मुंडा कि कि क्लोबी आ ज sedan करें यो मैं ले करते हो में उन्हों की तो यह बात नहीं है मैंनी रिखेड दृष कर नौव पिặnår बहुत खुश होते हैं उनकी लेंगवेज में कुछ और भी हो जाए साधियां फिल्मा बनाओं दीएगा साधी केसट बनाओं दीएगा से पींट भी दा केसट लेके जाना दाएगा पोटूसा सानु चंगा लगदाएगा और कला कर साधा नहीं बनाओं दे सोना बोल दाएग किती हैं के लिए अपने करें आप इनको भी फेमजागोर्ण करते जाएगा ने मैं उन्ह धीपाशन है वजबा हमको चेंत हो तावरन फिल्म बनाए जया थां थाम नहीं पेचानते और जानत है साध। सब्सक्रा तो का हम तो हमारा गाना गाया था वो किसने साधा भाया को आप इतना हसार है यहां पे बहुत अच्छा लग रहा है आप से बाते करके घर में आप कैसा इडमोस्पेर रखते हैं अपनी फैमिली वालों के साथ देखे जी बात ऐसा है कहीं न कहीं से बात निकलती रहती है कैस्से इस तरह में लोग से ने गया मैं आपर रहने हो नहीं उनीत है जिद्धा अडम हो हौ आमधन ही हो सटी आमधन बड़ा हम भढ़ा हो अगर आपके घर में किसी का हीमोग लोग बिन चेक कराया जाए तो I think वो लेवल से उपर जाएगा पका हूँ बिल्कुल बिल्कुल महाउल ही ऐसा बन जाता है जो है मैंने तो बच्पन से सब को हसाया खुद भी हसता रहा हूँ मैं और कमेडियन बनना बहुत मुश्कल है गौड की किरपा हो परमात्मा की किरपा हो गाने मिल जाते हैं लिखे सीख के आदमी गायक भी बन जाता है लेकिन कमेडी बहुत मुश्कल है जरूर बुशना चाहेंगे आज कल जैसे हमने स्टार्टिक में बताया था बहुत ही हेक्टिक शेडियूल है लोगों का बहुत बीजी लाइफस्चायल है या लोग कहते हैं हम लगजरी के पीछे भाग रहे हैं तो टैंशन बहुत जादा है हसना भूल चुके हैं तो आप उन्हें कैसे कहेंगे कि हसना बेसीकली आप तो कौमेडी करके हसाते ही हैं आप उन्हें अपनी तरफ से कोई मैसेज दीजे कि हसना मतलब एक परसन की लाइफ में कितनी इंप्रेंस रखता है मैं ते ही कहना चामांगा सारे अनु के हसना बहुत जुरूरी हसना चाहिदा बाकि जो परमात्मा ने किस्मत विच लिखिया है वो मिली जाना उस अनु कार बैठियां भी मिल जाना इस कार के दौड उनी कलाईए के मननु सकून लवे जिनु रात नु नेंद अच्छी अन्दी है वो सब तो जादा अमीर है जिदे बच्चे कहने कारने जिदी अलाद कहना मन दी हो सब तो अमीर है और परमात्मा कोल दो चीज़ां सिगियां गौड कोल सबर ते सफर सबर जानबरा नु देदे तादी रोटी पादो द्वारा नी मंग दे चुप करके सोजान दिया सफर इंसान दे कोल करोडा और पईया अज मेरी बंबे मीटिंग है कल मेरी गुजरात है परसो में यूके जारा है दौड लगी हो या इस दौड नु कटाके सुकून दी जिन्दगी जीना सिखो अगर तो अनु नु नीद अच्छी आरिया समझो तुसी परमातमा दे करीब हो बे फिक्रे हो जाओ और जीना सिखो हास दे हर वकदरो जो परमातमा ने देना उने देई देना किस मच लिखे आजड़ा कोई खो नहीं सकता हो तो उनों मिलेगा कार बेठे हैं भी मिलेगा किते जान दी लोड़ने जैसे आप कॉमेडी करते हैं तो कैमरे में रिकॉर्डिंग होती है उसमें कट भी रीटेक्स भी होते हैं बेटे पहले लाइव गाना सीखो गाना पहले सीखना है फिर गाना है और कंप्यूटर से नहीं हमने स्टूडियो में गुस गए mixing हो गई पापा गाना आ गया नहीं बेटा गाना सीखो रियाज करो सब को कहता हूँ मैं अपने बेटे को नहीं कह रहा है सब को कह रहा हूँ वही गाना सीख के आओ और अच्छे गाने ले के आओ जिनकी उमर बहुत ज़ादा हो आज कल गाना एक हबते बाद लोग भूल जाते है पुराने गाने आप सुन लो आज भी नए तरो ताजे बहुत से लोग पुराने गाने सुन रहे हैं उनमें जान है, उनमें सोच है, अब आज में जादू है, तो आज कल कुछ आवाजें ऐसी हैं, कानों को खा रही हैं, आपनी का बंद गारियार किसको लगा रखा है, अच्छा गाना गाओ, कॉमेडी अच्छी करो, कि परवारों में बैठ के सुने, हम लोग फैमिली इंजवा करें वो होना चाहिए, जब आप एबराड में शोस करते हैं, वहां के लोगों से कैसा रिस्पांस मिलता है, क्याते हैं, वहां के बहुत पंजाबी सब तो बाहर, तो वो कैसे रियक्ट करते हैं, आपको हस्ते साते में देखते हैं, ओधर जड़े साथ समुंदरो पार पंज साहिए, जड़े होया, मैंनों बड़ा अच्छा लगदा, ओधर जड़ों भी जाने हैं, हर कंट्रीज शो किते हैं, पंजाबियां दी बेतहाशा सानों महबबत मिल दिया, ओए नाराइ साहिवान जिद नार भी प्यार कर दिया, दिलों कर दिया, जिदी इजद कर दिया, द मेरे पास जड़ा होते हैं, टाइम नहीं होता, तो कुछ फिल्में आ रहे हैं, नेक्स करूंगा, मैं आगे पंजाबी मूवी करेंगा, बहुत अच्छा लगा आप से हमने जो मूमें शेयर किये, जाते जाते हम चाहते हैं, कैमरे के सामने, हम लुद्याना, आप लुद्या कि नशेयां तो परेज करना, नशे बहुत माड़ी चीज है, मैंनू किसे ने क्या पाई नशेयां दे नुकसान हुंदे है, मैंका नहीं जी नशेयां दे फैदे हुंदे है, कैंदे की फैदे हुंदे है, मैंका नशा करना बंदा कदे बुद्दा नहीं हुंदा, कैंदे तो आड़ी माँ भी खोश है तो आड़ी वाइफ भी खोश है तो आड़ी सिस्टर भी खोश है तो आड़ी माँ भी खोश है तो आड़ी खोश है तो आड़ी मुलाकाद टाइमस पंजाब टीवी वालाना हुई और शेख भेल साप और उनने अज मेरी इंट्रिवू कीती है और तुसी देख सकोगे बहुत वदिया इंट्रिवू होई या जी बहुत अच्छा लगा मिलके थाइंक्यो जी कैमरामेन गोल्डी के साथ शिप्राबसरीजा टाइमस पंजाब टीवी